दोस्तों कैसे हो, कैसे हो, कैसे हो सब लोग? फिर से एक लाइव सेशन करने हैं इस चैनल पर। बहुत सारे कंटेंट पीसेस आ रहे हैं, डोंट वरी। पर मैंने सोचा आज कुछ अलग करते हैं। इस महीने की लाइव सेशन की टॉपिक है बुक्स, किताबें। लॉकडाउन में मेरी लाइफ में सबसे बढ़िया चीज़ यही हुई है कि यार मेरी लाइफ में वो रीडिंग की आदत जो पहले बनाई थी, कॉलेज में बनाई थी, वो फिर से आ चुकी है। आ, मैंने सोचा कि आज के वीडियो में आपको झट से, बहुत झट से लाइव सेशन कंप्लीट करूंगा और झट से ही आपको मेरी बुक कलेक्शन दिखाऊंगा इन डिटेल। तो मैं कैमरा फ्लिप कर रहा हूं अभी, आ, बहुत जल्दी से दिखाऊंगा। ओके, सो बेसिकली दो सेक्शन है। पहली सेक्शन है बिजनेस और लाइफ के बुक्स, और दूसरी सेक्शन है मेंटालिटी और स्पिरिचुअलिटी और थोड़े से इंडियन कल्चर के बुक्स। ठीक है, अ, पहले तो अगर मज़ा आ रहा है, वन थाउजेंड लोग देख रहे हैं, लाइक बटन दबा दो, INSTAGRAM पर फॉलो करो at beerbiceps Hindi Instagram page भी खोला हुआ है, ranveer allahbadia, देख लो। ओके, ये बुक सबसे पहले रेकमेंड करूंगा। अ, टिम फेरिस बहुत ही बढ़िया पॉडकास्टर है यूएसए से। इनकी बहुत बढ़िया बुक है ये टूल्स ऑफ टाइटन्स। ये बढ़िया बुक क्यों है? क्योंकि, अ, बेसिकली इनके जितने भी PODCAST हुए हैं उनकी समरीज हैं इस किताब में। तो अगर आप ये खोलोगे ना, ये बुक मैं आपको एक्चुअली दिखाऊंगा, ये मेरी एक बहुत ही ज़्यादा फेवरेट बुक है, बहुत ही ईजी रीड्स है इसमें। ये देखो, ये कोई एडम गजाले है, गजाले, अ, इनका पूरा PODCAST समराइज किया है दो पेजेस में। फिर अगर आप पेज टर्न करोगे, अ, उन, उनका एक सोलो एपिसोड का समरी उन्होंने लिखा हुआ है। शायद रणवीर शो के साथ भी ये करेंगे किसी दिन। अगर आप कोई भी पेज फ्लिप करेंगे ना, ये देखो एक गेस्ट है और PODCAST की समरी लिखी हुई है। तो PODCAST सुने बिना आपको PODCAST का ज्ञान मिल रहा है इस बुक से। बहुत आसान तरीके से लिखा हुआ है टिम फेरिस जी ने, मेरे आइडल जैसे हैं वो, आ, उन पर ही बेस किया था हमने रणवीर शो। ये है उनकी दूसरी बुक, ये भी मैं रेकमेंड करते रहता हूँ, Timothy Ferriss four hour work week. ये आपके काम में आपको फ़ायदे देगी। आम, ठीक है। फिर लूक कुटिनो मेरे एक और मेंटर जैसे हैं। आ, अगर हेल्थ की एडवाइस आपको चाहिए ना, आपको लूक कुटिनो की बातें सुननी चाहिए। शू डॉग नाइकी, जिन्होंने नाइकी स्टार्ट की थी, उनकी कहानी है कि उनकी ब्रांडिंग चैलेंजेस, बिजनेस चैलेंजेस क्या थे, इससे भी बहुत सीखने को मिलता। ये पता है कौन है? ये है मोहम्मद अली, आ, दुनिया के सबसे बड़े हैवीवेट बॉक्सर। मैं एक चीज़ मानता हूँ कि यार अगर आपको एक बढ़िया बुक मिल गई ना जो बायोग्राफिकल बुक है, तो और एक और चीज़ गाइस, जितने भी आपके क्वेश्चंस आ रहे हैं मैं आंसर करूंगा, पर आपको कलेक्शन दिखाने के बाद। तो बेसिकली ये देखो, ये किसकी बुक है? लेब्रॉन इंक। लेब्रॉन जेम्स की खुद की लिखी हुई बुक नहीं है, पर मोहम्मद अली के बारे में ये बुक है जो उनकी वाइफ ने लिखी है। लेब्रॉन जेम्स की बुक है जो एक एनालिस्ट ने लिखी है। ये ओवरऑल बास्केटबॉल की बुक है, ठीक है। इसमें भी कोबी ब्रायंट के लाइफ के बारे में है, लेब्रॉन की लाइफ के बारे में है।
डर्क नोविट्स्की और uh, इनका क्या नाम है, रिवर्स, डॉक रिवर्स, वो एक बहुत बढ़िया कोच है बास्केटबॉल के। तो बेसिकली उनके लाइफ के बारे में सब जो जो भी लेसन्स होते हैं ना किसी महान इंसान की लाइफ के, आपको वैसी बुक्स पढ़नी चाहिए। ये किसकी बुक है? Virat Kohli. Why? Because I study Virat Kohli. ये एक यूट्यूबर है लिली सिंह, आप जानते ही होंगे, ये उन्होंने खुद लिखी है, बहुत बढ़िया बुक है, अगेन रिकमेंडेड। ये एक स्टोरी बुक है, मैं इतनी स्टोरी बुक ज़्यादा नहीं पढ़ता, मैं मोस्टली नॉन फिक्शन पढ़ता हूँ। uh, एक और चीज़ मैं कहना चाहता हूँ, ये एक्चुअली किसी ने PODCAST में रेकमेंड की थी। देखो मैं मुंबई से हूँ, uh, मैंने एक्चुअली ये बुक पढ़ी नहीं है, but this is all lots of stories about Mumbai, तो ये मुझे एक्चुअली पढ़नी है। इसमें से काफ़ी सारे बुक्स मैंने पढ़े नहीं हैं, पर जिन बुक्स के बारे में मैं इलेबरेट करूँगा ना, आ, जिन बुक्स के बारे में मैं, एक मिनट रुको, जिन बुक्स के बारे में मैं इलेबरेट कर रहा हूँ ना, आपको समझा के बता रहा हूँ, वो बुक्स तो आपको पढ़नी ही चाहिए। अभी बहुत स्पेशल मोमेंट है इस लाइव स्ट्रीम में। आ, मेरी फेवरेट बुक तो आप जानते ही होंगे ना, ये बुक है, एक स्पिरिचुअल बुक है, ऑटोबायोग्राफी ऑफ योगी। हर भारतीय भाषा भाषा में आपको मिलती है ये बुक। आपको अब जो भी भाषा बोलते हो, पंजाबी, गुजराती, मराठी, हिंदी, सभी भाषाओं में ये बुक लिखी गई है। इंग्लिश में बहुत ही भारी तरीके से लिखी हुई है ये बुक। अगर आपको ये पढ़नी है आपको डिक्शनरी चाहिए होगी, ठीक है, बाजू में। मुझे भी बहुत बड़ी डिक्शनरी लगी और बहुत ज़्यादा हैवी बुक है। अगर आपको स्पिरिचुअलिटी के बारे में बहुत ज़्यादा जानना है ना तो आपको ये बुक पढ़नी चाहिए। पर खैर स्पिरिचुअलिटी के बारे में बाद में बात करेंगे, पहले हमें बात करनी चाहिए मॉडर्निज्म के बारे में। जो इस दुनिया की नॉलेज है ना, आपको इस इंसान से मिलेगी। अच्छे से देख लो, युवाल नोआ हरारी, ये मॉडर्न हिस्टोरियन है। ये उनकी बुक है ह्यूमन बीइंग्स के पास्ट के बारे में। जब हम केवमैन थे तो केवमैन से ह्यूमन बीइंग कैसे बने, क्या क्या हुआ हिस्ट्री के बारे में। ये फ्यूचर के बारे में, होमोडियस। ये बुक्स मैंने बुक्स मैंने पढ़ी नहीं है, ये बुक के पढ़े हैं मैंने स्टार्ट के कुछ चैप्टर्स। ये बहुत ज़्यादा भारी बुक है। अभी आप पूछेंगे कि यार आपने फिर ऑटोबायोग्राफी ऑफ अ योगी के बारे में क्यों बात किया अभी तक? क्योंकि इस बुक का, इस बुक में बहुत ज़्यादा सीख है, इस बुक में बहुत ज़्यादा मॉरल्स है, एथिक्स है, पर सबसे बड़ी सीख पता है क्या है? एक्चुअली बहुत बड़ी सीख है, बहुत ज़्यादा सीख, सीख्स, बहुत ज़्यादा आपको सीखने को मिलेगा उस बुक से। पर एक चीज़ जो मैंने उस बुक से सीखी है कि अगर आपको एक बहुत बढ़िया बुक मिल गई ना, आपको ये चीज़ पर नहीं ध्यान देना चाहिए कि यार मैं ना झट से खत्म करूंगा ताकि मैं दूसरे लोगों को बोल सकता हूँ कि यार मैंने ये बुक भी पढ़ी, वो बुक भी पढ़ी, सब बुक्स पढ़ी। It's not about quantity of books, it's about आपने उस महान बुक को कितना रिटेन किया है, कितनी नॉलेज उससे, उस बुक से लेकर अपने दिमाग में घुसेड़ दी है, डीप तरीके से कितनी नॉलेज घुसेड़ दी है, आपको उस चीज पर ध्यान देना चाहिए, ठीक है। और उसी थॉट को मन में रखते हुए इस इंसान के बारे में बात करनी ही है। इनके बुक्स आपको पढ़नी चाहिए, ठीक है, आपको बहुत ज्यादा सीखने को मिलेगा। <coughs> ये बुक कोरोना वायरस नहीं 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 हुआ है, ठीक है, मैंने अभी बादाम काजू खाए थे, वो मेरे गले में अटक गए, ऊपसीज। तो युवल नोआ हरारी, ये बुक इतनी ज्यादा भारी है, इतनी ज्यादा भारी है, मैं आपको क्या बताऊं। पर ये प्रेजेंट के बारे में, अगर आपको कोई भी बिजनेस स्टार्ट करना है, अगर आपको ये जानना है कि आजकल दुनिया में क्या चल रहा है, तो ये बुक पढ़ो, 21 lessons for the 21st century। इन्होंने पहली लिखी थी ये पास्ट के बारे में, ये फिर दूसरी बुक है उनकी फ्यूचर के बारे में, और ये प्रेजेंट के बारे में। पर मैंने स्टार्ट किया प्रेजेंट से क्योंकि मुझे लगा कि यार ये बुक्स तो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेंगे, प्रेजेंट में क्या रहेगा। बट ये इतनी ज़्यादा भारी बुक है, इतनी ज़्यादा भारी बुक है कि मुझे लगा कि यार फक, सॉरी सॉरी गाली दे दी, सॉरी अगर किसी के मम्मी डैडी सुन रहे हैं, आई अपोलोजाइज। पर ये ना मैं एक चैप्टर पर पढ़ता हूँ और फिर मैं बुक को साइड में रख देता हूँ कि बहुत भारी है ना, I want to retain, जो भी मैं इस बुक में पढ़ रहा हूँ ना मैं लाइफ में यूज करने वाला हूँ। ये मेरी सजेशन है। अगर आपको इस पूरे कलेक्शन से तीन बुक्स चुनने ना, ये तीन चुनो। ये तो मैंने पढ़ी नहीं है पर मैंने सुना कि बहुत बढ़िया बुक्स है। This one I definitely recommend क्योंकि मैंने पढ़ी है। अरे ये कौन है? ये है Graham Hancock. Okay, Graham Hancock की खासियत है कि देखो आर्कियोलॉजिस्ट आपको पता है, हिस्टोरियंस आपको पता है, जो इतिहास के बारे में बारे में पढ़ाई करते हैं, रिसर्च करते हैं। तो ग्राहम हैनकॉक एक जर्नलिस्ट है जिन्होंने कहा कि एक एक मिनट रुको रुको, आप जितने भी हिस्टोरियंस हो ना, आप शायद रॉन्ग हो, ये मत समझो कि आप बराबर कह रहे हो, ठीक है। तो इन्होंने कहा कि जो हिस्ट्री हमें आजकल स्कूल में सिखाई जाती है ना, जो इतिहास के चैप्टर हमें स्कूल्स में सिखाए जाते हैं ना, वो शायद गलत है। और उन्होंने खुद की लाइफ को डेडिकेट किया हिस्ट्री के स्टडी में। जर्नलिस्ट है, हिस्ट्री नहीं पढ़ी है उन्होंने कॉलेज में, जर्नलिज्म पढ़ा, पर खुद से कहा कि नहीं यार मुझे हिस्ट्री में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है, मैं खुद रिसर्च करूंगा और खुद लोगों को हिस्टोरिकल चीज़ें सिखाऊंगा। अगर आप हिंदी में PODCAST सुन रहे हो तो I am assuming आपने कृष्ण भगवान के बारे में सुना ही होगा। कृष्ण भगवान का के आ, राज्य का नाम था आ, द्वारका, ठीक है। और द्वारका, ये कहा जाता है कि द्वारका पानी के नीचे चली गई थी, वो वो पानी के नीचे चला गया था वो शहर। तो ग्राहम हैनकॉक ने एक्चुअली दो बुक्स लिखी हैं, दो बहुत बुक्स लिखी है, और ये उनके सबसे दो फेमस बुक है। Graham Hancock mysterious origins of civilization, इस बुक के रिसर्च में उन्होंने खुद डीप सी डाइविंग करी, इंडिया में भी डाइविंग करी, ताकि वो समुंदर के नीचे जाके हिस्टोरिकल चीजें ढूंढ सके। और कहते हैं कि उन्होंने द्वारका के रिमेन्स भी ढूंढे थे। बहुत हैवी बुक है, ये भी मतलब ये इस बुक में फिंगरप्रिंट्स ऑफ द गॉड मैंने पढ़ी नहीं है, पर अपेरेंटली एलियंस के बारे में बहुत चीज़ें कही है। अभी आप ये पूछेंगे कि यार पर आप ये हिस्टोरिकल बुक्स क्यों रेकमेंड करो? मैं कहूँगा first give this live stream likes और शेयर कीजिए लाइव स्ट्रीम को। अच्छा, तो मैं हिस्टोरिकल बुक्स क्यों रेकमेंड कर रहा हूँ? मैं इनके हिस्टोरिकल बुक्स रेकमेंड कर रहा हूँ क्योंकि ये एक ऐसे इंसान है जिन्होंने दुनिया का पर्सपेक्टिव बदल दिया। और जो एकदम महान लोग रहते हैं ना, जो दुनिया के पर्सपेक्टिव्स को बदल देते हैं, आपको उनकी बातें सुननी चाहिए, उनके पर्सपेक्टिव्स के बारे में सुनना चाहिए। जब आप किसी भी बुक को पढ़ते हो ना, आपको उस राइटर के सबकॉन्शियस माइंड के, जो अंदर का मन है ना उनका, उनके विजडम के बारे में, उनके दिमाग के बारे में बहुत कुछ पता चलता है। तो मेरे दिमाग में बदलाव लाने के लिए मैंने इनकी बुक खरीदी और मैंने स्टार्ट किया पढ़, I have started reading this, ये अंडरवर्ल्ड, ये बुक ये रेकमेंड करूंगा। थोड़ी एक्सपेंसिव बुक्स है, पर अगर आपको इतिहास में इंटरेस्ट है प्लीज़ ग्राहम हैनकॉक के बुक्स पढ़िए, उनका PODCAST भी सुनिए, ठीक है। ये बुक आप जानते ही होंगे, हाल ही में हमने एक Q and A video release किया था, महाभारत के बारे में था। एक और चीज़ मैं थोड़ा प्लग इन तो करूंगा ही, INSTAGRAM पर हिंदी पेज स्टार्ट किया @ranveerallahbadia, ENGLISH page भी पाँच सालों से हम रन कर रहे हैं @beerbiceps। प्लीज़ अगर फॉलो नहीं किया जाके फॉलो करो, बहुत ज़्यादा कंटेंट बहुत ज़्यादा कंटेंट बनाते हैं वहाँ। चलो अभी झट से मैं आपको हम मेरी स्पिरिचुअल बुक्स की कलेक्शन दिखा देता हूँ। ये है महाभारत की कॉमिक बुक अमर चित्र कथा की। ये मैं हाईली रिकमेंड करता हूँ। अगर आपको किताबें नहीं पढ़नी है पर आप, अगर आपको सिर्फ कॉमिक बुक्स पढ़नी है, ये कॉमिक बुक पढ़नी चाहिए। तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है। अगर आपको महाभारत कहानी के बारे में नहीं पता है, it's a great place to learn. B R Chopra का सीरियल देखा ना, उन्होंने भी इसी कॉमिक बुक से इंस्पिरेशन लेके वो सीरियल बनाया था। जाकिर खान भाई, मेरे बड़े भाई जैसे, उन्होंने ये बुक रेकमेंड की थी इस चैनल को स्टार्ट करने से पहले। जावेद अख्तर की बुक है तरकश। इससे मुझे देखो, जब आप हिंदी में बुक्स पढ़ोगे ना, आपको एक्चुअली आपकी स्पीकिंग एबिलिटी भी इंप्रूव हो जाएगी उस सब्जेक्ट में। तो ये बुक मैं रेकमेंड करता हूँ अगर आपको अपनी हिंदी की कम्युनिकेशन स्किल्स और ज़्यादा बढ़ानी है, तरकश तरकश पढ़िए। That's what I will recommend. मुझे बहुत हेल्प की थी तरकश ने। ओके, अभी ये बहुत फेमस बुक है इकिगाई, जापानीज कॉन्सेप्ट की बुक है। uh, आपकी लाइफ में अगर आपको शांति चाहिए आपको ये बुक पढ़नी चाहिए। अगर आपको अपने करियर में अपना गोल आपको मिल रहा नहीं है, तो मतलब अगर आपको लग रहा है कि जिस जॉब में आप फंसे हुए हो आप वहाँ फंस गए हो और अगर आपको खुशी नहीं मिल रही है, इकिगाई पढ़िए, आपके पर्सपेक्टिव चेंज हो जाएंगे। बहुत आसान बुक है, हाईली रिकमेंडेड। ये बुद्धिज़्म के बारे में है। देखो, मैं ये मानता हूँ कि आपको योगा के बारे में पढ़ना चाहिए, सनातन धर्म के बारे में पढ़ना चाहिए, इस्लाम, क्रिश्चियनिटी के बारे में पढ़ना चाहिए और बुद्धिज़्म के बारे में भी पढ़ना चाहिए। तो यूजुअली जो मेरे स्पिरिचुअल बुक्स होते हैं, जो रिलीजियस योगा के बुक्स होते हैं, वो मैं दूसरे लोगों को भी देता हूँ।
I currently only have the Buddhist books. ये मैंने पढ़ी है, ये मैंने अभी तक नहीं पढ़ी है। इस बुक के बारे में मैंने बहुत बातें की है, ज़्यादा बातें नहीं करूँगा। ओके, अभी ये जे कृष्णमूर्ति साहब है। अगर आपको ये लगता है कि यार आपको स्पिरिचुअलिटी क्यों अडॉप्ट करनी चाहिए और स्पिरिचुअलिटी में बिल्कुल भी विज्ञान का कोई हाथ नहीं है, तो प्लीज़ जे कृष्णमूर्ति के बुक्स पढ़ो, you will enjoy yourself. Alan Watts भी उसी तरह के इंसान हैं। ये बुक अगर आपको स्पिरिचुअलिटी के इजी लेसन्स चाहिए, आसानी से अगर आपको ये चाहिए कोई आपको स्पिरिचुअलिटी के बारे में समझाए, आपको स्पिरिचुअल ग्रोथ मिले, तो please lost wisdom of a swastika पढ़िए। ये एक्चुअली मैंने अभी अभी स्टार्ट किया है ये बुक, थोड़ी बुक ख़त्म किया, देखो इतनी बुक ख़त्म किया, बट बहुत बढ़िया बुक है, तो आई विल रिकमेंड दिस. अगर आपको अमेजोन पर मिल गई तो बढ़िया है आपके लिए। ओके, अभी जे कृष्णमूर्ति की बात हो गई। ये अगर कोई भी बैंगलोर जा रहा है ना, ये लिख लो कहीं, मानसा लाइट फाउंडेशन। इस बुक के पहले पार्ट को मैंने एक्चुअली मुझे मेरे दोस्त विराज को दे दिया, हमारे को फाउंडर को दे दिया। ये लिखिए Manasa light foundation, M A N A S A space light foundation. एक बहुत करता हूँ, पता नहीं क्या हुआ, कभी कभी ये लाइव स्ट्रीम क्रैश हो जाती है, पर उसी जगह से मैंने आ, ये बुक्स खरीदी है। जल्दी से आपको दिखा एस्ट्रल ट्रैवल के बारे में। एस्ट्रल ट्रैवल का नाम सुना? एस्ट्रल ट्रैवल वो प्रोसेस होता है जहां आपकी सोल, आपकी आत्मा आपकी बॉडी को छोड़ के चली जाती है मेडिटेशन के दौरान। यस, पर that is not why you should chase astral travel. Astral travel की बात की जाए ना तो आपको स्पिरिचुअलिटी की भी बातें करनी चाहिए। बहुत ही आसान स्पिरिचुअल नॉलेज की बुक है, जहाँ पूरी की पूरी बुक क्यू एन ए फॉर्मेट में लिखी गई है। बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल नॉलेज आपको मिलेगी। uh, ये देखो, Manasa light age foundation. I recommend कि अगर आपको अमेजोन पर मिल जाए मानसा लाइट एज फाउंडेशन के बुक्स तो बढ़िया है। अगर आपको एक बुक मिल जाए जो यहाँ नहीं है, but I will recommend, it's called doorways to light, एकदम स्टोरी बुक की तरह, वो पढ़ लीजिए। और अगर आपको ये लगता है कि नहीं यार मुझे सदगुरु के टीचिंग्स बहुत बढ़िया लगते हैं, ये देखो, ये है सदगुरु जी के बुक्स। एक्चुअली दूसरे भी बुक्स हैं उनके मेरे पास, but I don't have it right now कि मैंने दे दिए किसी को। मैं हनुमान जी का बहुत बड़ा भक्त हूँ, इसलिए मैंने ये बुक खरीदी है, अब तक पढ़ी नहीं है। सुहेल देव, अमीश त्रिपाठी के साथ बहुत बढ़िया PODCAST किया था, ये बुक मैंने थोड़ी थोड़ी सी पढ़ी है। प्लीज़ वो PODCAST देख लीजिए, अगर आपने अभी तक हमारा इंग्लिश PODCAST नहीं देखा है वो देख लीजिए, बाद में डेफिनेटली हिंदी PODCAST भी करेंगे।
हार्टफुलनेस के बारे में बुक है, ये मैंने नहीं पढ़ी, बट ये बुक पता है किसने मुझे दी थी? विवेक मित्तल, यानी कि फिट ट्यूबर भाई है मेरे लिए। आ, तो ये बुक है जेन योगा, योगा के बारे में, आयुर्वेद के बारे में बारे में भी है नॉलेज इसमें, बहुत ही ज़्यादा हैवी बुक है। आ, वो खुद ये बुक यूज़ करता है अपने रेफरेंस के लिए। I will recommend this, but बहुत ज़्यादा हैवी बुक है, ये याद रखिए। अगर आपको एकदम तोड़ फोड़ नॉलेज चाहिए ना आयुर्वेद के बारे में, तो ये सहर की जेन योगा बुक पढ़िए। And overall that is pretty much everything I will recommend. और भी बुक्स हैं, बहुत बुक्स हैं जिसके बारे में मैंने बात नहीं की है। ये फाइनल बुक के बारे में मैं बताऊंगा। आ, ये है योगानंद परमहंस जी, जिन्होंने ये बुक लिखी थी ना, यानी कि ये इंसान, ठीक है, आ, इनकी भगवत गीता की वर्जन, ठीक है। इसके एक्चुअली दो पार्ट्स है, दूसरा पार्ट मैंने अब तक खोला भी नहीं है। बहुत ज़्यादा ज़्यादा भारी बुक है, आ, बहुत ज़्यादा भारी बुक है। मैं अभी क्या बोलूँ इसके बारे में, बहुत टाइम लगेगा। ये देखो कितनी मोटी बुक है, मैंने थोड़ी सी पढ़ी है, मैंने दो तीन बार ट्राई किया है ये पढ़ना, बट कभी कभी ना स्पिरिचुअल बुक्स की बात अलग होती है, कभी कभी वो दिमाग में नहीं घुसती जो बातें लिखी हुई है। हर स्पिरिचुअल बुक पढ़ने का एक समय होता है, वो शायद मेरी लाइफ में अब तक आया नहीं है भगवत गीता पढ़ने का समय, और इसलिए अब मैं इस लाइव स्ट्रीम को एंड करूँगा। मैंने सोचा था कि यार क्यू एन ए भी करेंगे इसी लाइव स्ट्रीम में, बट I feel कि थोड़ी लंबी गई है live stream and I want more people to watch it, that's why अब हम एंड करेंगे लाइव स्ट्रीम को। पर मैं ये भी कहूँगा, अगर आपको क्यू एन ए करना है INSTAGRAM पर आ जाइए, @beerbiceps, वहाँ करेंगे लाइव स्ट्रीम, आ जाओ INSTAGRAM पर अभी ही। I will see you guys later. Okay, bye.